भैंसे ने जान देकर निभाई वफदारी ऐसे बचाई बिजली के तार से चिपके मालिक की जान इस भैंसे की वफदारी के लिए एक लाइक तो बनता ही है एक बैसे ने मालिक के प्रती अपनी वफदारी दिखाते हुए जान दे दी बिजली के तार से चिपके दिखे, मालिक को बचाने के लिए भैस दोड़ पड़ी और अंत में मालिक को बचाते हुए भैस की मौध हो गई जानवरों को प्यार देने पर वो भी आपस को बदले में प्यार ही देते हैं उन्हें भी प्रेम और ममता की भाषा समझ आती है वो इतने वफदार होते हैं कि अपने मालिक के लिए कुछ भी करने को त्यार रहते हैं माना जाता है कि कुत्ता सबसे वफदार जानवर होता है लेकिन हाल ही में हुई एक घटना में भैसे ने जो किया वो सुनकर आप उसकी तारीफ किये बिना नहीं रहेंगे मामला उत्तरप्रदेश के भदोही का है एक भैस ने अपने मालिक को बचाने के लिए अपनी जान दे दी इलाके में इस भैस की वफदारी की खूब चर्चा हो रही है जानकारी के मताबिक भदोही के बावु सराय गाउं के 55 साल के पारस पटेल रात में घर के बाहर चारपाई पर सो रहे थे आधी रात को अचानक बारिश होने लगी पारस पटेल अपना बिस्तर समेट कर जल्दी जल्दी घर के अंदर जाने लगे उसी दोरान वो करंट की चपेट में आ गए और ये पूरी घटना हो गई आपको बता दे की अंदर जाने के दोरान विजली का तार जमीन पर गिर गया बज़र के पारस पटेल उसे डंडे से हटाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन तार मुढ कर उनके शरीर पर चिपक गया पारस पटेल की मौके पर ही मौत हो गई तब ही उनका बेटा शिवशंकर वहां पहुंचा और पेता को बचाने का प्रयास करने लगा लेकिन वो भी तार की चपेट में आ गया और छटपटाने लगा अपने मालिक को मुश्मिल में देख वही पास में बधी उनकी भैस हूटा उखाड कर शिवशंकर को बचाने के लिए दोड़ पड़ी मालिक को बचाने में वो भी तार से चिपक गई हालागी भैस ने अपने मालिक को तो धका मार कर बचा लिया लेकिन उसे अपनी जान कवानी पड़ी शिव शंकर का अभी इलाज चल रहा है भैस की इस वफदारी की चर्चा पूरे गाउंट हो रही है तो इस भैस की वफदारी के बारे में आपकी क्यार आई है नीचे में कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके ज़रू बताईएगा और इस वीडियो को फेस्बूक और वाटस अप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें